आज चंपाई कैबिनेट का विस्तार, मंत्रिमंडल विस्तार होने वाला है। कांग्रेस कोटे से पुराने चेहरों को जगह मिलेगी और आपको बताएं रामेश्वर उरांव, बन्ना गुप्ता, बादल मंत्री बनेंगे। चुनाव से पहले रिस्क नहीं लेना चाहता आला कमान। सूत्रों के हवाले से यह खबर है। नए चेहरे पर दांव लगाने के मूड में आलाकमान अभी नहीं है। कांग्रेस के कुछ विधायकों की नाराजगी बढ़ी है इसी को लेकर। वहीं कई कांग्रेस विधायक नए चेहरे को मंत्री बनाने की मांग कर रहे हैं। अंबा प्रसाद, दीपिका पांडे, इरफान अंसारी, भूषण बारा, अनूप सिंह, सोना राम सिंह को प्रदेश प्रभारी से मिलने पहुंचे हैं। कांग्रेस विधायक शिल्पी नेहा तिर्की, रामचंद्र सिंह भी कांग्रेस के 10 विधायक पहुंचे हुए पुराने चेहरों को बदलने की मांग कर रहे हैं। शपथ ग्रहण समारोह में शामिल नहीं होंगे नाराज विधायक जितने हैं, दिल्ली जाकर आलाकमान से मुलाकात कर सकते हैं जितने भी नाराज विधायक हैं। कांग्रेस प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने विधायकों की नाराजगी की खबर को गलत बताया है।
हमारे जो पूर्व उन्होंने बहुत बहुत सहारा देने का काम किया, लेकिन चूंकि हम गठबंधन के साथी हैं तो हम अपने मंत्रियों से भी उम्मीद करते हैं ना, हम अपने मंत्रियों से भी उम्मीद करते हैं कि जो क्षेत्र की जो समस्याएं हो उन समस्याओं का समाधान कैबिनेट में आप जाते हैं, मैं आपके तक बातों को पहुंचाऊं, उसमें आप गंभीरता लाएं।
ठीक। राजेश कच्छप जी भी अध्यक्ष जी, विधायक आपके नाराज हैं, उनका कहना है कि क्यों पुराने लोगों को आप मंत्री बना रहे हैं, फिर से उनके लिए ताली बजाने के लिए हम लोग राजभवन क्यों जाए, शपथ में भी शामिल नहीं होंगे।
ठीक है, अभी उनकी बातों को सुन लेता हूं, उसके बाद ही कुछ कह पाऊंगा। सभी लोग, चार ही लोग मंत्री बन सकते हैं और उस निमित्त जो फैसला होता है पार्टी का उसको सब लोग सिरोधार्य करते हैं। हम समझते हैं सभी लोगों की इच्छा होती है कि हम भी मंत्री बने और निश्चित रूप से सभी लोगों की होनी भी चाहिए। और अभी सारी चीज़ों को समझा जाएगा, लेकिन जो फैसला होता है वो सभी लोगों का मिलकर होता है, तो हम समझते हैं कि वो सभी चीज़ों को समझने का काम।
आप बात करेंगे अभी विधायकों से?
बिल्कुल निश्चित रूप से आए हैं तो लगातार विधायकों से बात करते हैं, आज भी करेंगे, उसमें क्या है।
लेकिन विधायक राजेश कच्छप ने कहा है कि जब आला कमान ने दिशा निर्देश दिया है कि 3 मंत्री को हटाया जाए तो आखिर पेच कहाँ फंस रहा है?
सब ठीक हो जाएगा अध्यक्ष जी।
नहीं, वो ठीक है, अब उनको कितना पता है वो तो वो अपनी तरफ से बात कह रहे हैं। जो सारी बातें हैं वो सब जब तय होती है तभी कोई फैसला होता है। अभी हम लोग बात करेंगे, जो उनकी भावना उससे अवगत होंगे।
तो देखिए, विधायकों में नाराजगी चल रही है। मंत्रिमंडल का विस्तार आज शाम में होने वाला है और पुराने ही जो चेहरे हैं उन्हीं को फिर से जो है मंत्री पद मिलने वाला है। कांग्रेस के पुराने मंत्रियों पर जो है दाव लगा रही है, लेकिन कांग्रेस से 10 विधायक जो है पुराने नामों के विरोध में है। पुराने नामों को लेकर ये नाराजगी चल रही है विधायकों में। और देखिए, अभी जिस तरीके से अभी प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर से भी अभी बातचीत हुई, उन्होंने भी कहा कि बाद में इस बात पर देखा जाएगा कि आखिर क्या जो है नाराजगी की वजह है, क्योंकि सभी जो है मंत्री बनना चाहते हैं तो ये लाजमी है कि नाराजगी आएगी। तो बता दें आपको, जेएमएम कोटे से 3 जो है मंत्री पद की शपथ लेंगे, मंत्री बनेंगे। वहीं कांग्रेस से 10 विधायक पुराने नामों के विरोध में है। आज चंपाई कैबिनेट का विस्तार होने वाला है। आज शाम में कांग्रेस कोटे से पुराने चेहरे को ही जगह मिलेगी। तो कांग्रेस कोटे से पुराने चेहरे हैं, अंबा प्रसाद है, दीपिका पांडे, इरफान अंसारी, भूषण बोरा, सब भी का नाम जो है आ रहा है सामने। लेकिन पुराने चेहरे को जो है, पुराने चेहरे ही फिर से मंत्री पद की शपथ लेंगे। और इस पर एक बातचीत के लिए हमारे संवाददाता विपिन हमारे साथ जुड़ रहे हैं। विपिन, देखिए जिस तरीके से आज शाम में मंत्रिमंडल का विस्तार होने वाला है और जो बातें सामने आ रही है कि कांग्रेस के कुछ विधायक है जो नाराज है, 10 विधायक जो बताए जा रहे हैं जो पुराने नाम है, जो पुराने चेहरे हैं, उन्हीं को ही रिपीट जो है मंत्री बनाया जाएगा, तो नाराज चल रहे हैं, इसके विरोध में है कि नए चेहरे को जो जगह मिलना चाहिए। और अभी राजेश ठाकुर से भी बातचीत हो रही थी, उन्होंने भी कहा कि ये सबकी मंशा होती है, सबकी इच्छा होती है कि मंत्री बने। फिलहाल ये भी बात आ रही कि दिल्ली जाकर आला कमान से जो नाराज विधायक है वो बातचीत कर सकते हैं।
जी देखिए, कांग्रेस में एक तरीके से कहा जाए तो पुराने चेहरों को फिर से मंत्री बनाए जाने के बाद एक उठापटक की स्थिति बनी है। घमासान यहां पर साफ तौर पर नजर आ रहा है।
जी।
कांग्रेस के विधायक पुराने 3 चेहरों को फिर से मंत्री बनाए जाने से नाराज हैं और jharkhand कांग्रेस के प्रभारी से मिलने सर्किट हाउस पहुंचे। हालांकि फिलहाल प्रभारी सर्किट हाउस में मौजूद नहीं है। इस बीच खिजरी से कांग्रेस विधायक राजेश कच्छप ने कहा है कि अगर फिर से उन्हीं पुराने चेहरों को मंत्री बनाया जा रहा है जो कि विधायकों तक का फोन नहीं उठाते हैं, तो ऐसे में क्या हम सिर्फ थाली बजाने के लिए और ताली बजाने के लिए राजभवन जाएंगे? यह कितना उचित है? आखिर क्यों पुराने चेहरों को केंद्रीय नेतृत्व ने फिर से मंत्री बनाने का निर्णय लिया है, ये समझ से परे है। तो साफ तौर पर यह नाराजगी जताई है कांग्रेस के विधायकों ने और तकरीबन 10 से 11 की संख्या ऐसे नाराज विधायकों की है जिन्होंने यह साफ तौर पर मैसेज किया है कि शाम को 4 बजे होने वाले राजभवन के शपथ ग्रहण समारोह का ये बहिष्कार करेंगे और कांग्रेस के ये विधायक शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने नहीं जाएंगे। इस नाराजगी पे कुछ देर पूर्व ही कांग्रेस के प्रभारी ने कहा था कि सभी विधायक इंटैक्ट है, एकजुट है, नाराजगी जैसी कोई बात नहीं है। लेकिन उसके बाद भी राजेश कच्छप का यह बयान आया और फिलहाल jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर भी सर्किट हाउस पहुंच चुके हैं। सर्किट हाउस पहुंचने पर उन्होंने कहा है कि सभी की मंशा होती है कि उन्हें मंत्रिमंडल में जगह मिले, लेकिन कांग्रेस के पास फिलहाल 4 मंत्रियों का कोटा ही था और ऐसे में सेंट्रल लीडरशिप ने पुराने लोगों को रिपीट करने की बात की है और जो नाराजगी जैसी बात है तो विधायकों से वो बात करेंगे और जानेंगे कि ये जो नाराजगी है इसके पीछे की बड़ी वजह क्या है। लेकिन जो स्पष्ट तौर पर कि शपथ ग्रहण समारोह से कुछ घंटे पहले ही कांग्रेस के विधायकों की बड़ी नाराजगी यहां पर सामने आ रही है। पुराने 3 मंत्रियों को, रामेश्वर उरांव, बन्ना गुप्ता और बादल पत्रलेख को फिर से मंत्रिमंडल में जगह मिलने से इनकी नाराजगी है।
जी।
इनका कहना है कि अगर jharkhand मुक्ति मोर्चा अपने कोटे में परिवर्तन कर सकता है, पुराने मंत्री जोबा मांझी को ड्रॉप कर दीपक बिरुआ को जेएमएम मंत्री बना सकता है, 12वें मंत्री के रूप में बैजनाथ राम को शपथ दिलाई जा सकती है, तो कांग्रेस के कोटे में मंत्रियों के नाम में फेरबदल क्यों नहीं हुआ है? स्पष्ट तौर पर यह बड़ी नाराजगी है और लगातार जिस तरीके से जो बातें आ रही थी कि यही एक बड़ी वजह थी कि कांग्रेस पहले अपने पत्ते को नहीं खोल रही थी कि पुराने चेहरों को ही मंत्री बनाना, और जैसे ही ये बातें कल दोपहर से छनकर सामने आई तो कल भी देर रात jharkhand कांग्रेस के प्रभारी से नाराज विधायकों ने मुलाकात की थी और आज सभी विधायक यहाँ पहुंचे हैं और सर्किट हाउस के कमरा नंबर 107 पे सभी नाराज विधायक यहाँ पर एकजुटता का परिचय देने की कोशिश कर रहे हैं। इन्होंने यह भी संकेत दिया है कि केंद्रीय नेतृत्व से मिलने के लिए दिल्ली भी सभी विधायक जाएंगे और उनसे ये मांग होगी। और अभी जो जानकारी कांग्रेस के विधायक अंदर खाने से दे रहे हैं, उनका कहना है कि बजट सत्र तक विस्तार को रोका जाए, कांग्रेस कोटे के मंत्रियों को शपथ नहीं दिलाया जाए और उसके बाद पुराने चेहरों की जगह किसी भी नए विधायक को मंत्री का ओहदा यहां पर दिया जाए। और पुराने चेहरे क्योंकि विधायकों का भी फोन नहीं उठाते हैं, ऐसे में कार्यकर्ताओं की वो मंत्री बनकर क्या सुनेंगे, ये एक बड़ा सवाल है। इसलिए ये तमाम जो नाराज विधायक हैं वो सर्किट हाउस पहुंचे हैं।
बिल्कुल विपिन, जैसे दूसरी तरफ ये भी बातें सामने आ रही थी कि ये कहना था आलाकमान का, सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही थी कि चुनाव से पहले रिस्क नहीं लेना चाहते, इसीलिए पुराने चेहरे को ही रिपीट किया जा रहा है, नए चेहरों को वो जगह नहीं दी जा रही है।
जी देखिए, कांग्रेस का ये अपना तर्क है कि नाराजगी जैसी जो बात है, और यहाँ पर अनुष्का jharkhand कांग्रेस के प्रभारी पहुंच रहे हैं, हम उनसे सीधे जुड़ने की कोशिश करेंगे कि सभी विधायक जो नाराज हैं।
जी
ये सीधी तस्वीर jharkhand कांग्रेस के इंचार्ज पिछली गाड़ी में ये देख सकते हैं गुलाम अहमद मीर यहाँ पर पहुंच चुके हैं।
जी जी
हम उनसे सीधे जुड़ने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो नाराजगी जैसी बात है। सर, कई विधायक नाराज होकर यहाँ पर पहुंचे, उनका कहना है कि पुरानों को रिपीट क्यों किया जा रहा है।
चलो छोड़ो।
तो देखिए अनुष्का, सीधी तस्वीर है, प्रभारी फिलहाल कुछ बोलने से बचते नजर आ रहे हैं।
जी जी
संभवतः फोन पर किसी से उनकी बात हो रही है और सीधे जो विधायक जिस कमरे में है उधर की तरफ ये सीधी तस्वीर है, प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी जा रहे हैं और जिस कमरा नंबर 107 में jharkhand के सभी जो नाराज विधायक है उनसे वो संभवतः बात करेंगे। यह सीधी तस्वीर है, देखिए प्रभारी यहाँ पर इस कमरे में जहाँ पर विधायक हैं वहां पर जा रहे हैं। कमरा नंबर 107 जहां नाराज विधायक एकजुट है वहां पर ये सीधी तस्वीरें, प्रभारी नाराज विधायकों से मिलने पहुंचे हैं। संभवतः नमाज पढ़ने गए थे प्रभारी और उसके बाद यहां पर पहुंचे हैं और बंद कमरे में नाराज विधायकों के साथ प्रभारी की बातचीत शुरू हो गई है।
जी
यहाँ पर कांग्रेस के कई नेता भी मौजूद हैं। राकेश जी, नाराज आपके विधायक हैं, प्रभारी भी मिलने पहुंचे हैं,
नहीं, देखिए, कोई नाराजगी नहीं है। लोकतंत्र में अपनी वाणी की अभिव्यक्ति ही लोकतंत्र कहलाती है और लोकतंत्र में अगर कोई किसी चीज की इच्छा रखता हो तो इसे हम नाराजगी नहीं कह सकते हैं। तो स्वाभाविक तौर पे कोई नाराज नहीं है, सभी विधायक एकजुट हैं और तमाम विधायक एकजुटता के साथ संगठन को, पार्टी को आगे बढ़ाने में लगे हुए हैं।
तो जो अभी नाराजगी है वो दूर हो जाएगी, शपथ ग्रहण में जाएंगे विधायक?
स्वाभाविक तौर पे देखिए, अभी हमारे आदरणीय प्रभारी, हमारे आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष से तमाम विधायकों की बातचीत चल रही है, तो हमें लगता है कहीं कोई नाराजगी नहीं है और तमाम लोग एकजुटता का परिचय देंगे।
तो अनुष्का, jharkhand कांग्रेस की मीडिया प्रभारी राकेश सिन्हा ने कहा है कि नाराजगी नहीं है, लेकिन बंद कमरे में बैठक शुरू हो चुकी है।
जी
jharkhand कांग्रेस के प्रभारी गुलाम अहमद मीर, jharkhand कांग्रेस के अध्यक्ष राजेश ठाकुर जो नाराज विधायक यहां पर पहुंचे हैं पुराने चेहरों को फिर से ओथ दिलाने की खबर आने के बाद, तो उनसे बात करने के लिए प्रभारी पहुंचे हैं और संभवतः इस मुलाकात के बाद स्थिति स्पष्ट हो जाएगी कि नाराजगी का दौर समाप्त होगा या नाराजगी बढ़कर दिल्ली तक जाएगी, जहां केंद्रीय नेतृत्व से जाकर मिल अपनी बात रखने की बात विधायक कह रहे हैं।
बिल्कुल विपिन, और शाम तक जो है तस्वीरें साफ हो जाएंगी कि नाराजगी है या नहीं है। जिस तरीके की बातें पूछने पर भी यही जवाब मिल रहा है कि नाराजगी नहीं है, ये लोकतंत्र है तो अपनी बातें सब सामने रख रहे हैं। लेकिन अगर शाम में शपथ ग्रहण समारोह में पहुंच जाते हैं विधायक तो ये जो तस्वीर है, ये जो आशंकाएं जताई जा रही है कि नाराज है, वो सभी तस्वीर साफ हो जाएगी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद विपिन, और तमाम जानकारियों पर, आगे की जानकारियों पर जो नजर बनाए रखिए।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। News11 Bharat, सच है तो दिखेगा।